सुष्मिता सेन ने हाल ही में अपने साथ हुए बदसलूकी का किस्सा शेयर करते हुए बताया कि किस तरह एक 15 साल के लड़के ने उनके साथ सैकड़ों की भीड़ में बदतमीजी की थी। उन्होंने कहा कि लोगों को लगता है कि सेलिब्रिटीज के साथ बॉडीगार्ड रहते हैं, इसलिए उन्हें इन सब का शिकार नहीं होना पड़ता, लेकिन ऐसा नहीं है। सुष्मिता शनिवार को एक इवेंट में पहुंची थीं। वहां मीडिया से बात करते हुए उन्होंने ये सब कहा। उनका यह वीडियो आज सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। आपको बता दें कि 24 साल पहले 21 मई को ही सुष्मिता ने मिस यूनिवर्स का खिताब जीता था। मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि लोग कहते हैं कि हमें क्या पता होगा कि देश में महिलाओं के साथ क्या हो रहा है। हमारे साथ तो बॉडीगार्ड होते हैं और साथ ही हमारे पास कई सुविधाएं भी होती हैं, लेकिन मैं बता दूं कि 10 बॉडीगार्ड्स होने के बावजूद हमें 100 लोगों के साथ डील करते हैं जो बदतमीजी करते हैं। हमें पता है कि कैसा लगता है और हम जानते हैं कि इस देश में क्या हो रहा है। उन्होंने बताया कि अंतिम बार मेरे साथ ऐसा छह महीने पहले हुआ था। मैं एक अवार्ड फंक्शन में थी और वहां मीडिया भी थी। वहां पंद्रह साल के एक लड़के ने मेरे साथ छेड़खानी की। उसे लगा कि इतनी भीड़ में मुझे पता नहीं चलेगा, लेकिन मुझे पता चल गया था। इसीलिए मैं कहती हूँ कि सेल्फ डिफेंस सीखिए, इससे आप बहुत अलर्ट हो जाते हैं। उन्होंने आगे कहा कि जब मैंने उसका हाथ पकड़कर पीछे से अपनी ओर खींचा तो मैं यह देखकर हैरान रह गई थी कि वो एक पंद्रह साल का लड़का था। आमतौर पर ऐसी बदतमीजी करने वाले के खिलाफ मैं पुलिस में शिकायत करती, लेकिन वो सिर्फ पंद्रह साल का था, इसलिए मैंने ऐसा नहीं किया। मैं उसे अपने साथ थोड़ी दूर वॉक पर ले गई। ये कहते कहते सुष्मिता थोड़ी भावुक भी होगी। सुष्मिता ने उस लड़के से कहा कि अगर मैं इस बात का तमाशा बनाऊं तो तुम्हारी जिंदगी खराब हो जाएगी। इस पर वो लड़का कहने लगा कि मैंने नहीं किया। तब सुष्मिता ने कहा कि किया तो है, पहले मान लो। इस पर उस लड़के ने उनसे माफी मांगी। उसके बाद उस लड़के ने कहा कि आगे कभी ऐसा नहीं होगा। इस पर सुष्मिता ने कहा कि मैंने तुम्हारा चेहरा देख लिया है, ऐसा कभी होना भी नहीं चाहिए। सुष्मिता का मानना है कि ऐसे लोगों को किसी ने सिखाया ही नहीं है कि यह कोई एंटरटेनमेंट नहीं होता, यह अपराध है, इससे जिंदगी खराब होती है। उन्होंने आगे कहा कि जो लोग रेप और गैंग रेप करते हैं उन्हें फांसी की सजा होनी चाहिए, उन पर दया के बारे में सोचना भी नहीं चाहिए।